जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 18 जनवरी और 19 जनवरी 2022 के कुंभ राशि फल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति क्या होगी, इन दो दिनों में किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, किस ग्रह का क्या प्रभाव आपकी दिनचर्या पर होगा, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। बस आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, चैनल पर अगर आप आज पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियां मिलती रहेंगी। तो चलिए सबसे पहले हम इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। पहले 18 जनवरी की बात करते हैं। तो 18 जनवरी का दिन मंगलवार का दिन है। कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि है और पुष्य नक्षत्र रहेगा इस दिन। इस दिन जो योग बन रहा है वो विष्कुंभ नाम का योग बन रहा है शाम तक। उसके बाद प्रीति नाम का योग बनेगा। चंद्रमा कर्क राशि में है, बहुत उत्तम नक्षत्र है आज पुष्य नक्षत्र, जो सभी नक्षत्रों में सर्वश्रेष्ठ माना जाता है किसी भी चीज की खरीदारी करने के लिए। इसके अलावा इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग भी बनेगा और अभिजीत मुहूर्त होगा दोपहर बारह बजकर दस मिनट से बारह बजकर तिरपन मिनट तक। उन्नीस जनवरी, तो 19 जनवरी बुधवार का दिन, कृष्ण पक्ष की द्वितीय तिथि, अश्लेषा नक्षत्र है, प्रीति नाम का योग बन रहा है। चंद्रमा कर्क राशि में ही है, सूर्य मकर राशि उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में है। अभिजीत मुहूर्त इस दिन कोई नहीं है, लेकिन इस दिन एक बहुत बड़ा राशि परिवर्तन या कहें बहुत बड़ा एक परिवर्तन होने वाला है ग्रहों में। मकर राशि में सूर्य तो विराजमान है ही, बुध विराजमान है जो 17 जनवरी को अस्त हो चुके हैं और 18 जनवरी को शनि अपनी राशि मकर राशि में अस्त होने वाला है। एक बहुत बड़ा परिवर्तन है। शनि का जो भी परिवर्तन होता है, शनि वक्री हो, शनि के चाहे नक्षत्र का परिवर्तन हो, तो बहुत अधिक प्रभाव आपको अपनी दिनचर्या, आपके जीवन के क्षेत्र में देखने को मिलता है। तो आज शनि अस्त हो जाएंगे और इनका जो प्रभाव है वो किस तरह से अब देखने को मिलेगा ये हम जानते हैं। पहले 18 जनवरी की ही बात कर लेते हैं। 18 जनवरी का दिन आपके लिए कैसा रहेगा? तो आज खुद को आप तंदुरुस्त बनाने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ेंगे, कुछ ऐसी चीज़ों का हिस्सा बनेंगे जो आपको फिट रख सके। इसके अलावा किसी भी तरह के संदिग्ध लेन देन में फंसने से आपको बचना होगा। किसी ऐसे काम से दूर रहें जो आपको फंसा सकता है, जो आपको मुश्किल में डाल सकता है। आपका जो स्वभाव है वो काफ़ी मजाकिया रहेगा, जो आपके चारों तरफ के वातावरण को खुशनुमा बना देगा। आप सिर्फ स्पष्ट बातों को समझेंगे, और आपकी पत्नी है या आपका पति है, वो आपको भावनात्मक रूप से काफ़ी सपोर्ट भी करता हुआ दिखाई देगा। उनका सपोर्ट आपके लिए बेहद अच्छा रहेगा। जो इस राशि के स्टूडेंट्स प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, उन्हें थोड़ा सा अपने दिमाग को शांत रखने की आवश्यकता होगी, क्योंकि जो घबराहट है या कहें तो परीक्षा की घबराहट है, उसको अपने ऊपर हावी न होने दें। आपका जो प्रयास है वो सकारात्मक परिणाम आपको ज़रूर देगा, बस आपको थोड़ा सा ही ध्यान अपनी तरफ देना होगा। इस राशि के लोगों को आज अपने खाली वक्त में कुछ आध्यात्मिक चीज़ों की तरफ आकर्षण हो सकता है। आध्यात्मिक पुस्तक पढ़ना जो मन को शांति देने वाला होगा और ऐसा करके आप अपने मन में आई कई दुविधाओं को दूर भी कर सकते हैं। शाम के समय अपने जीवन साथी के साथ कहीं सैर सपाटे पर जा सकते हैं, जो आपके लिए अच्छा रहेगा। अब चंद्रमा तो देखिए कर्क राशि में ही विराजमान है और ये जो स्थिति है थोड़ा बहुत चिंतित कर सकती है, लेकिन आज पुष्य नक्षत्र भी है। ये जो नक्षत्र है ये किसी भी चीज़ की खरीदारी करने के लिए बहुत ही शुभ माना जाता है। साथ में आज आपको किसी व्यक्ति से अगर किसी तरह की मदद की आवश्यकता थी तो वो मदद आपको मिल सकती है। आज आपके कुछ करीबी मित्र भी जरूरत के समय आपके साथ खड़े होंगे और आपकी हर तरह से संभव मदद करते हुए दिखाई देंगे। ये जो दिन है ये आ, कुछ लोगों को आपको धन्यवाद बोलने का दिन भी है, जिन्होंने आपकी मदद की है समय पर, उनको आज आप धन्यवाद देना बिल्कुल ना भूलें। इसके अलावा कुंभ राशि के कुछ जातकों के लिए तो आज का दिन बहुत ही लकी दिन भी साबित होने वाला है। आज आपकी आमदनी में अचानक से बढ़ोतरी होती हुई दिखाई देगी, जो आपको बहुत खुश कर देगी। ऑफिस में बॉस की आज नजर आप पर होगी और बॉस की प्रशंसा के पात्र भी आप बढ़ सकते हैं, आपका औहदा बढ़ सकता है। कामकाज के सिलसिले में दिन अनुकूल कहा जा सकता है। दाम्पत्य जीवन में भी खुशी के पल आएंगे। आप अपने मन से प्रेम जाहिर कर सकेंगे, जिसका उत्तर आपको भी पॉजिटिव ही मिलेगा। परिवार के लोगों का सहयोग मिलेगा, उनसे सुख की अनुभूति होगी। यात्रा पर जाने के लिए अनुकूल दिन है। किसी तरह की यात्रा अगर आप करते हैं और अगर आप किसी लव रिलेशन में हैं तो एक बात ध्यान रखें, किसी तीसरे के साथ फ्लर्ट करने के मूड में बिल्कुल ना रहें, वरना ये चीजें आपको भारी पड़ सकती हैं। आप काफी एक्टिव रहेंगे। बस किसी भी तरह की अनैतिक चीजों से आपको दूर रहना होगा, किसी भी तरह के अनैतिक लेन देन से आपको दूर रहना होगा ताकि आप किसी मुश्किल में ना फंस जाएं। इस चीज का खास तौर से ध्यान रखें। अब बात करते हैं हम 19 जनवरी के बारे में कि 19 जनवरी का दिन आपके लिए कैसा रहने वाला है। तो चंद्रमा जो है वो कर्क राशि में ही है और कर्क राशि के चंद्रमा में कुंभ राशि वाले जातक जो बेरोजगार हैं और बेरोजगार तलाश आप, नौकरी की आप तलाश कर रहे हैं तो आपके मन में बड़ी उत्सुकता होगी आज। अपने कुछ जॉब्स को लेकर बहुत उत्सुकता रहेगी, मन में बड़ा कॉन्फिडेंट होगा, कॉन्फिडेंस होगा आपके मन में काफ़ी। अपने परिवार के साथ, अपने प्रियजनों के साथ क्वालिटी टाइम बिताने का सही समय मिलेगा आपको और ऐसा करने से आपको खुशी भी मिलेगी। आप इस अच्छे समय का आनंद ले सकते हैं। सहज बने रहें, सहज बने रहेंगे तो स्थितियाँ जो है आपके अनुकूल ही चलती रहेंगी। बिना सोचे समझे किसी भी चीज़ में ना जुड़े तो अच्छा रहेगा। और प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा कहा जा सकता है। आज का दिन उन अच्छे दिनों में से एक है जहाँ आप अपने सबसे प्यारे लोगों के साथ अपना समय बिता सकते हैं। आज शाम को दो बजे से तीन बजे तक का समय किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण कामों को करने के लिए बहुत उत्तम है। और भी कई तरह की गतिविधियों में शामिल हो सकते हैं आप। कई तरह की गतिविधियों में शामिल होने का मौका भी आज आपको मिलने वाला है। बाकी जो शनि की हम बात कर रहे हैं तो देखिए 18 जनवरी को शनि अस्त हो जाएँगे और किसी भी ग्रह के अस्त होने का मतलब होता है कि प्रभावहीन हो जाना, लेकिन कुंभ राशि के जातकों के लिए ये समय बहुत अनुकूल होने वाला है क्योंकि आपके जो खर्चे बढ़े हुए थे, कहीं ना कहीं ने कहीं से कुछ खर्चा आया जा रहा था, उन खर्चों में अब आपको कटौती होती हुई दिखाई देगी और आप धन संचित करने की तरफ ज्यादा प्रेरित भी रहेंगे। धन संचित करते हुए नौकरी करते हैं तो किसी तरह के बदलाव की उम्मीद आप कर सकते हैं, बदलाव हो सकता है और इसका जो परिणाम होगा वो काफी सकारात्मक परिणाम होगा। आपकी जो आंतरिक प्रतिभा है वो आपको सही सफलता दे सकेगी। अपने ऑफिस में, अपने कार्यालय में अपने प्रभाव को आप बना सकेंगे। लंबे अरसे से अगर आप किसी पूंजी के निवेश के बारे में सोच रहे थे तो ये महत्वपूर्ण दिन आपके लिए साबित हो सकता है। बाकी कुछ जमीनी सौदा आप शीघ्र ही निपटा सकते हैं, उसमें भी आपको लाभ के योग बने हुए हैं। देखिए आज जो ये शनि का परिवर्तन है ये आपको आपके भाग्य से निकट भविष्य में काफी आर्थिक लाभ पहुँचाने वाला हो सकता है अगर आप किसी तरह के निवेश को करते हैं तो। आज का आपका प्रेमी भी कोई सरप्राइज दे सकता है, ऐसी खबर जिसका लंबे समय से आपको इंतजार था। तो दिन जो है बहुत ही ज्यादा अनुकूल है। आ, समय मैंने आपको आज के लिए बताया 19 जनवरी के लिए दो से तीन बजे तक का समय बहुत ही उत्तम रहने वाला है, बहुत ही भाग्यशाली रहने वाला है। तो दोस्तों और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।